नमस्ते किसान भाइयों, आशा करता हूँ आप सभी स्वस्थ होंगे। स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे YouTube channel Deshi kishan Bharat में। आज हम बात करने वाले हैं एक ऐसी फसल के बारे में जो कि हम फरवरी से मार्च के महीने में लगा सकते हैं और अच्छा मुनाफा कमा सकते हैं। ये फसल सब्जी वर्गीय फसल है जिसका नाम है ग्वार फली। आज हम आपको बताएंगे कि gwar ki fasal किस महीने में की जाती है और कौन सा समय उपयुक्त होता है। इसके साथ ही हम आपको देसी तरीके से कैसे लगाएं वो भी बताएंगे। जिन किसानों के छोटे खेत होते हैं ये जानकारी उनको ज़्यादा फायदेमंद होगा। gwar ki fasal आप किसी भी तरह की भूमि में कर सकते हैं। इसके लिए सबसे उपयुक्त समय होता है जून से जुलाई और फरवरी से मार्च। इसके लिए सबसे पहले खेत में गोबर खाद और डीएपी पूर्व में ही डाल लेना चाहिए। उसके बाद में आप खेत की अच्छे से गहरी जुताई कर ले। खेत की जुताई का काम पूरा हो जाए तो उसके बाद आप बीज लगा सकते हैं। अगर आपके पास बीज लगाने के लिए मशीन की सुविधा है तो आप मशीन से लगवाएं, नहीं तो हमारी तरह आप देसी तरीके से हाथ से ही बीज की बुवाई कर लें। बीज हमेशा अच्छी क्वालिटी का ही प्रयोग करना चाहिए ताकि हमें नुकसान नहीं झेलना पड़े और ज़्यादा बीमारियों का सामना भी नहीं करना पड़े। अगर मार्केट का बीज है तो उसको उपचारित किया हुआ ही आता है और अगर आप घर का बीज लेते हैं तो उनको उपचारित करना अति आवश्यक होता है। उसके बाद ही आप उसकी बुवाई करें। चलिए बात करते हैं gwar ki fasal लगाए कैसे जाता है। जैसा कि आप हमारे वीडियो में देख सकते हैं कि हमने पहले अलग-अलग क्यारियाँ बना ली हैं और उनमें हम देसी तरीके से बीजों को लगवा रहे हैं। बीज को पौधे से पौधे पाँच से सात सेंटीमीटर सात इंच और लाइन से लाइन की दूरी पाँच से दस इंच रखना चाहिए ताकि पौधे की अच्छी सी ग्रोथ हो पाए और हमें अच्छा पैदावार मिल सके। हमने आज दिनांक एक मार्च 2024 को इसका बुवाई करवाया है। आप अपने वहाँ के मौसम के अनुसार इसका बुवाई कर सकते हैं। फरवरी के पहले सप्ताह से लेकर मार्च के पहले सप्ताह तक आप इसकी बुवाई कर सकते हैं। बुवाई का काम पूरा हो जाने के बाद हमें इसमें अच्छे से पानी देना होता है। पानी देने के 10 से 12 दिन के उपरांत हमें इन पे एक बार और हल्की हल्की दोबारा से सिंचाई करनी होती है। हम आपको ग्वार फली की सीड का जर्मिनेशन कैसा हुआ और इससे कितना उपज हुआ इसके बारे में जल्दी एक वीडियो बनाकर आपके साथ शेयर करेंगे। वीडियो पसंद आए तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और शेयर भी ज़रूर करें। मिलते हैं किसी नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। जय जवान जय किसान।